इस साउंड बार का रिव्यू में करना नहीं चाह रहा था लेकिन जब मैंने इस साउंड बार को पहली बार सुना then I realized कि एक कुछ स्पेसिफिक लोगों के लिए बहुत शांदार साउंड बार है and इस रेंज में ऐसी कोई और साउंड बार मिल पाना इस पर्टिकलर टाइप की इंपॉसिबल है मैं क्या बोल रहा हूँ उसको समझने के लिए आपको ये रिव्यू पूरा देखना पड़ेगा Hello दोस्तो, Welcome to my channel VM1 मेरा नाम है विनीद और आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ Zebronics Juke Bar 3820A Pro का रिव्यू क्यों इतना लंबा नाम रखते हो Zebronics? दोस्तो ये एक रिव्यू यूनिट है जो Zebronics ने मुझे रिव्यू करने के लिए भेजा है बट इसका मतलब ये नहीं कि मैं वो ही बोलूँ जो ब्रैंड चाहता है मैं वो बोलूँगा जो इसकी audio quality बोलती है इस साउंड बार को हम पिछले एक महीने से टेस्ट कर रहे हैं मैंने इसका रिव्यू अभी तक नहीं बनाया उसका एक स्पेसिफिक कारण है हम पहले इसकी burn-in करते हैं उसके बाद हर तरीके से हर टाइप की रूम में इसकी टेस्टिंग करते हैं उसके बाद इससे songs को record करते हैं उसे अपनी drive पे upload करते हैं और उसका link मैंने आपको description box में दिया है आप उस link को click करके उन songs को download कर सकते हैं और सुन सकते हैं कि ये sound bar actually में audio कैसी produce करती है और उस audio को मैं explain करूँगा इस video में पहले थोड़ी looks की बात कर लें आपको looks की बात करें तो इसके front पे और इसके top पे आपको grill मिलती है metal की और उसके साथ आपको piano black finish में air vents मिलते हैं दोनो ही sides पे और इसके top पे आपको tactile buttons मिलते हैं इनका touch बहुत tactile है and they are soft to touch they look very very good जो अच्छी बात इसमें note करने वाली यह है कि इसके अंदर आपको upward firing speakers मिलेंगे and the driver size is very very good Zebronics का मानना है कि इसके अंदर आपको dual woofer मिलेंगे subwoofer rather but they are not subwoofers they are just normal speakers which act like subwoofer और इसके अंदर low notes को बहुत अच्छा produce कर रहे हैं but do they sound like actual bass और क्या आपको इसमें subwoofer की कमी महसूस नहीं होगी वो मैं आपको आगे बताऊंगा connectivity options के अंदर आपको HDMI, ARC, Optical port, USB और AUX port की support मिलेगी which is good और अगर आप इसे wall mount करना चाहते हैं तो आपको metal के 2 clamps भी मिलेंगे उसकी मतल से आप इसे wall mount भी कर सकते हैं remote control के अगर बात करो तो इसके अंदर आपको fully functional remote control देखने को मिलता है जिसकी build quality अच्छी है और इसके अंदर आपको bass और treble का control भी दिया है volume के साथ I think this is all about the looks अब सीधा चलते हैं audio test के तरफ audio test के अंदर आपको बहुत ज्यादा bass तो सुनने को बिलकुल भी नहीं मिलेगी and that is what this sound bar is all about आपको बहुत ज्यादा punchy bass इसमें सुनने को नहीं मिलेगी and you have to accept that कि आपको किसी भी without subwoofer की sound bar यानि solo sound bar के अंदर ऐसी bass कभी भी नहीं मिल सकती जो आपको with subwoofer sound bar दे सकती है let us accept it but इसके अंदर जो आपको bass मिलती है वो इन drivers की capability से कहीं ज्यादा है try to understand कि इसके अंदर जो दो main drivers है जिने zebronics subwoofer बोल रहा है उनमें जो power distribution दी गई है वो बहुत जबरदस तरीके से दी गई है you have to very closely understand the power distribution दोस्तो जो frequency range के अंदर lower bass और upper bass के बाद mids को connect करने वाली frequency होती है वहाँ पे frequency की power distribution को बहुत ध्यान से करना पड़ता है क्योंकि अगर vocals यह रहे vocals और यह रही आपकी bass यहाँ पे अगर power distribution सही नहीं हुई तो vocals और bass बहुत अलग-अलग सुनाई देंगे आपको और उनमें integration बहुत ज़्यादा proper नहीं होगा बट इस sound bar में ऐसा नहीं है especially यह solo sound bar में बहुत ज़्यादा important होता है इस sound bar के अंदर जो vocals और bass का integration है वो इतना शांदार है कि आपको vocals में से भी वो bass सुनाई देती है जो होनी चाहिए अगर किसी singer की आवाज थोड़ी भारी है और आपको उसके अंदर थोड़ी सी bass सुनाई देती है then you can hear that in this particular sound bar अगर आपको baby को bass पसंद है type songs पसंद है तो उसके लिए sound bar बिलकुल सही नहीं है you cannot enjoy rock music or hard rock or very you know बहुत जादा bass वाले Punjabi songs आप इससे enjoy नहीं कर सकते but if you enjoy guzzles if you enjoy soft music if you enjoy jazz अगर आपको अपने TV के साथ लगा के इस sound bar को enjoy करना है और dialogues को बहुत clearly सुनना है then this is one of the best solo sound bars that you can get क्योंकि इसमें आपको वो bass मिलेगी जो बूमी नहीं है जो vocals के साथ डिलिवर हो रही है जो बहुत जादा बूम बूम sound नहीं करेगी उससे आपको डायलॉग सुनने में बहुत जादा मदद होगी ये मैं सिर्फ बोलता ही रहूंगा ये आपको सुनाओंगा भी चलिए आपको एक विडियो सैंपल भी सुनाता हो जाकेट इस इस टेमिस वेरी नूट काव विस्परेंगे प्रफ़ेंगे ये जो आपने दो ट्रेलर सुने उसके अंदर आपको बेस सुनाई जादा नहीं दी होगी इसमें आपको जो डायलॉग डिलिवरी है वो बहुत जादा अच्छी लगी होगी इसमें आपको वोकल्स में सुनने में कोई परिशानी नहीं होगी और इसका कारण सिर्फ यही है कि ये वोकल्स को बहुत अच्छे तरीके से साउंडबा डिलिवर कर रही है आप जब डाउनलोड करेंगे ऑडियो फाइल्स को डिस्कृप्शन बॉक्स में से तो उसमें आप कुछ पर्टिकुलर सांग सुनेंगे और उसमें आपको बहुत जादा इंस्ट्रुमेंट्स के अवाज आएगी और वो इंस्ट्रुमेंट्स की आवाज ये साउंड बार इसलिए डिलिवर कर रही है क्योंकि इसके अंदर दो छोटे ड्राइवर लगे हैं जो हाई नोट्स को बहुत अच्छे से डिलिवर कर रहे हैं This is some sort of dark audio signature at the end और ये dark audio signature इतना ज्यादा sweet होगा I didn't know इतना ज्यादा मज़ा आया मुझे इसको सुनने पे That I was enjoying jazz music on this particular soundbar for days और ये soundbar is sounding like a dream Because इसमें जो vocals की clarity है इसमें जो mids इतने powerful दिये गए है उस से आपको TV के साथ लगा के चाहे बहुत अच्छा soft music सुनके गजल सुनके या फिर jazz सुनके या फिर classical music के उसको सुनके बहुत जादा मज़ा आने वाला है I told you already कि this is not the good soundbar for rock, hard rock and Punjabi आप अगर वो सुनते हैं तो ये soundbar उसके लिए सही नहीं है अगर आपको अपनी TV की audio को enhance करना है If you want more dialogues to come out of your TV audio then this is the perfect soundbar for you solo soundbar क्योंकि कई लोग आप में से ऐसे भी होते हैं जिनके पास सब वूफर रखने की जगा नहीं है and this is the perfect solution for you people हम बात करेंगे Amazon Alexa के बारे में इस साउंड बार में आपको Alexa integration मिलेगी और उसको करने का तरीका बहुत simple है आपको किसी भी smartphone में Android या iOS के अंदर Zebronics की app को download करना है इस soundbar को pair करना है और Alexa को enable करना है और उसके बाद आप through Alexa इस soundbar को या फिर इस soundbar से connected किसी भी device को like TV control कर पाएंगे इस soundbar के अंदर दो far field microphones दिये गए है and they work quite well approximately 10 feet के distance से जो हमने test किया up to 10 feet यह बहुत अच्छ से काम करे and we did not face any sort of problem or complaint with these microphones so इस चीज में इस आस्पेक्ट में इस वेरी वेरी गुड I don't know यह fancy feature आपको बहुत ज्यादा बहुत अच्छा लगेगा के नहीं but मैं अगर होंगा तो मैं इस feature की वज़े से इस soundbar को कभी भी नहीं खरीदूँगा but मैं अगर इस soundbar को खरीदूँगा तो इसकी अच्छी audio quality and particularly because of very strong mids क्योंकि इसमें bass और treble control है तो kind of मैं इसमें अपना audio signature बना सकता हूँ और किसी भी type के audio signature को create करके अलग-अलग genre के songs को सुन पाना अपने आप में that is the best freedom that you can have from any audio device इस soundbar के लिए अगर आपके मन में कोई भी और सवाल है जो आप मुझसे directly पूछना चाते हैं तो comment section दिया है ना उसके अदर लिखिये और मैं आपका जवाब जल्दी से जल्दी दूँगा अगर आप किसी और soundbar के बारे में कोई भी और सवाल पूछना चाते हैं तो वो भी लिख सकते हैं आप और अगर आप social media पे आना चाते हैं तो यह रहे मेरे handles यहाँ पे आके मुझे DM करिए और 48 hours के इंदर अपना जवाब ले जाईए मुझसे 100% और दोस्तों कैसा लगा आपको यह वीडियो यह ज़रूर बताईएगा मुझे comment section में और मैं आपको एक बहुत ही शानदार नए वीडियो के साथ मिल रहा हूँ बहुत ही जल्दी जुड़े रहे है Thank you very much